हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरी चैनल फार आज हम आपके लिए लिक्या है गोभी से बनने आला बहुत ही ज़्यादा सा चटफटा सा कुरकुरा सा करारा सा जिसे आप एक बाँ बना कर पूरे महीने श्टोर कर सकते हैं अगर आपको गोभी की ये रेस्पी पसंद आ है इस रेस्पी को बनाने के लिए तो घैसे कworm करते हैं यहां पे हमारा जो गोभी है वेट ने तीन सूर करते एं गोवी की कटिंग करेंगे कैसे आपको बताते हैं तो फ्रैंट गोवी का यह जो पीछे ला भाग होता है इसको हम सबसे पहले अलग कर लेंगे यह देखिए इस तरह से तो यहां पर मैंने इसको साइड ने कर दिया है और यहां पर मैं टमाटल और ग्रीन चली को भी रखनूं अगर आपका हो तो आप उतनी जगासे गोवी को काट कर अलग कर देना व्योंकि गोवी में कीडे चुपे होते हैं इसलिए हम इस तरह से तारे फूल को छोटे छोटे पीसे में अलग कर रहे हैं यह देखिए तो चलिए कर लेते पिर आप से मिलते हैं तो फ्रैंट तो चलिए फटाफ़ बॉस करके लिए कि आतियों से तो फ्रेंड देखिए इस तरह से मैंने गोवी को अच्छे से वास कर लिए आप चलते तो फ्रेंड आ गया है गैस की तब एक राही लिए अब इसमें हमने तीन से चार ब्लास पानी रखा है और पानी को हम हलका सा बॉइल लाने का इंतजार करेंगे जब तक हमारा बॉइल है कि हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना है तो पानी में देखिए हलका सा उबाल आगया विसमें हम हाफ टीस्पून तक नमख डालेंगे और यहां पे हाफ टीस्पून हमारा जाएगा टर्मरी पॉर्डर यानि हल्दी और जाएगे यहां पे हमें गौही को सिर्फ पचास परसंट तक पकाना है जिसको पकाने में आपको सिर्फ दोम्नट का time लगेगा कवर मत करना नहीं तो गौहीं गलाना नहीं है सिर्फी इस और हऌक करना है तो यहां पे इसको 2वնन तक को क करेंगे वह भी खुला फिर उसके बाद इसे चेक करेंगे तो फ्रेंट दोमलेट हो चुका है देखिए हमारी जो गोभी थी विल्कुल अच्छे से हाफ डन हो गई है अब देखिए गोभी पर कितना प्यारा कलर आ चुका है अब इसको एक हम प्लेट में निकाल लेंगे इस तरह से तो यहां पर हमारी जो हो भी हमारी काफी जड़ा जल लिए तो जब तक रेस्ट पर हम दूसरा काम कर लेते हैं यहां पर इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं तो फ्रेंट यहां पर देखिए कराही मैंने सिर्फ एक टेवे स्पून तेक ऑईल डाला है ऑईल को हलका सा गरम कर लेंगे तरह से छोटे-छोटे पीसस में कर लिया है आप चाहें तो ग्रेट भी कर सकते हैं तो अधर डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा जो लोग अध्रक नहीं खाते बिना अध्रक के भी बना सकते हैं अध्रक को हमें अच्छे से बुनना है ताकि इसकी स्मेल निकल ज अध्रक करें तो यहां पर देखिए हम इसमें डालेंगे हाफ टीस्पून तक अजवाइन जरूर डालना इसे बहुत अच्छी खुजबू और टेस्ट दोनों आएगा और नास्ते को पचाने में मदद मिलेगी अगर आपके पास अजवाइन नहीं तो आप इसी जगा पे जीरे का भी स्टमाल कर सकते है एंडियर तो यहां पर देखिए हो चुका है हमारा साथा चीज से बूल गया है अब इसमें डालेंगे टमाटर जो हमने शुरुआत ने आपको दिखाया था इसको बारी बारी करकर कर डालेंगे यह गये हमारे टमाटर जिसको आमने गूज सक तो यहां पर तमाटर को हम दिनी आज पर अच्छा सा बोल लेंगे दो से तीन सेटेंड फिर इसके बाद इसमें डालेंगे नमस काच्छी हमारा तमाटर अच्छा से गल जाए तो आप नमस डाल देंगे तो तमाटर को गल्ले में समकर स्वारी कम टाइन लगेगा यह गया हमा यह मेरा होम नेट है अगर आपको इसकी रेस्टी चाहिए तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट करना आपके साथ कर देंगे और आप हम इस पर दानेंगे हाफ तीस्पून तक चार्ट बसाला अजर आके पास चार्ट बसाला आना हो तो आप लोग इसी जगा पर निम्बू का रख तो फ्रैंट देखें टमाटर हमारा गलना शुरू हो चुका है तो जब तक टमाटर हमारा थोड़ा सा और गलेगा तब तक हम अपनी गोभी को चेक कर लेते तो देखें गोभी हमारी बिल्कुल अच्छे से ठंडी होगी अब इसका हम क्या करेंगे आपको बताते हैं तो फ फ्रैंट यह देखें मैंने गोभी को बीच लिया आपको दिखा देते हैं यह देखें इस तरह से एक बार मिक्सी को चलाया था दरदरा किया है और पानी जो हमने छान लिया होता है तो इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहता है अगर आपका पानी होगा तो बहुत करेंगे बिल्कुल भी वेश्ट नहीं करेंगे तो फ्रैंट यह देखें हमने डाज दिया इसको अच्छे से मिश करके हम दो से तीन मेर तक इसकी भुनाई करेंगे ताकि जितना भी मौश्चर हो खतम हो जाए और देखें कितना प्यारा लुका रहा है तो यहां पे हम कंट करने के बाद थोड़ा सा ड्राय कर लिदना तो यहां पे देखें कितनी बढ़िया खुसबू आ रही है सारे मसाले हमारे अच्छे से बुन गए और इस तरीके से यह रेटी हो चुका है अब इसमें लाश में डालेंगे आधा नीबू का रस जिससे यह बहुत ही जड़ा च के बाद गयाश के फ्लें को बन कर देंगे और इससे बड़तर में निकालंकर ठंडा करेंगे प homeless ऐंसे थन्ड़ने रख देए यहां पे हम दूसरे बड़तर का इस्तमाल करेंगे तो बड़े साइच का बरतर लें ना आप इस पर हम कहारा रहनें गांगे आपको बताते सकते मैं इसे सो परसंड गेहूं कbels बना रही है अब इसमें एकНе सोन तब जालूगी जो हलका सा गरम होना चीए म quería स्केलम अश्डीन नमक नमग ड़ना लाइन अपर तद एक चिश्ट है अपने रहसे और स्वाइन दालेगा इसोत ओअ particular check और यहां पर इसको ऐसे करके देखेंगे अगर मुठी बानने पर बंद रहा है तो समझे यह थेल या घी आप जो भी डालें वो सही है अगर नहीं बंद रहा है इस तरह से बिखरा बिखरा सा हो रहा है तो आपको थोड़ा सा और डाले की जुरूरत है आप इसमें हम करेंगे बहुत ज़रा लूज नहीं होना चाहिए और बहुत ज़रा हाट मीडियम हाट डो लगाएंगे अच्छे से मसलते वे अभी हम आपको बताएंगे किसके इंदर जैटली कितना पानी गया तो फ्रेंट देखिए इस तरह से मैंने इसका आठा लगा लिया है इतना अच्छे से हो गया है और अब हम इसको काउंटर पे रखके इस तरह से आगे की तरफ पुष करेंगे पीछे लेके आएंगे इससे क्या होगा हमाएं आठे में जितनी भी हवा है यानि एर उसको हमें निकालना है ताकि यह कुरकुर और कृस्पी बनेगा आप ऐसे बना दे किस्ते हमाते फट और हिस्ते ले और हिसको कट लगाएंगे हैं तो बाकी सारे को हम रख देंगे पटा-फट और एक ले लेंगे और इसको अमें कवर्त करके रखना है ताकि यह सुखे न और एक लेने के बाद इस बिenessान्स करते हुए इसका में लोगी बनाएंगे यह पोड़ा सा हम इसके आटा लगा के इसे रूलाओट करेंगे तो यहां पर आटा लगा है और यहां पर आपको खयाल लगना इसे बहुत ज़्दा नहीं बेलना है और हलका सा बड़ा बेलेंगे हार तरह से बराबर बेलेंगे कहीं से उच्छा-Nी-चा नहीं होना चाहिए तो यहां पे मैं कटोरी का इस्तेमाल कर रही हूं और इस तरह से इसकी निकाल लूँंगी, यह देखिए, देखे रहें आप लोग और यहां पे मैं दूसरावाला भी कट कर लूँंगी, कि आप चाहें तो बड़ी सी रोटी वेल कर उसे भी निकाल सकते ये वाखी हम बार्ण यूज सकरेंगे अभर। अब हमें क्या करना है इस तरह से लेंगे और यहां पर हम इसे फोड़ा सा पानी अपलाई करेंगे तो इस तरह से हम इसके शारो तरफ पानी अपलाई करेंगे और अब हमारा यह था यह बिल्कुल अच्छे से हो गया है अब इसको हम इस तरह से गोली बना लेंगे और इसके ओपर हम इस तरह से इसको फैला लेंगे हो गया और अब हम दूसरा वाला लेंगे और इसके पर हम रखेंगे और इसको हमें चिपका देना है इच्छे से यह देखिए इस तरह से हम इसको 4 तरह से फैला देंगे तो इस तरह से देखिए फैला दिया है अब इसको मैं निकाल लूँगी यानि उपर रख लूँगी ह évidemment अब यहाँ पे आप को नाइफ लेना है औरिस पर डिजाइन डालनी है तो यहाँ पे आगे वाले भागा का इसमालना करते हों फी चलिबांगे हम डिजाइन डालेंगे ये देखिए इस तरह से कि आप चाहे तो बीना डिजाइन डाले मैं बना सकते लेकिन डिजाइन डालने से लुक फ्याराय के तो बहुत जबा कट मत करना हलका अलका सा फरस करना यह देखि踏 कि डीड इसी तरह से हमास्ता भाकी बना लेते है फिर आउसte दिखाते हैं प्रेंड देखिए उसुद्स के इन Angra ripe में का बाकी लुखे की कराही लीजे या न्मॉनियम की या फिर पैन लिजे और यहां पे हम तेल तो यहां पर हमको इतने ही डाल ले जितने bets अगर आका पैन बड़ा है तो आप dip तो इस तरह से हम डाल देंगे और यहां पर थोड़ी थोड़ी दूरी पर डालने हैं ताकि यह चिपके ना आपस में और यहां पर इसका फाइनल इजर्ट बहुत ही जादा खुशूरत आता है अभी आपको दिखाएंगे तो दो मिनट तक विल्कुल भी टेस्ट नहीं पकने देंगे दो मिनट के बाद हम इसे टर्न करेंगे तो फ्रैयंट हो चुका है हमने इसे मीडियम फ्लेब पकाया था आप इसे हम पलट देंगे तो यहां पे दिखिए कितना बढ़ी त्रीन कलर आ चुका है आप जाहे तो स्थोड़ा सा डार्स भी कर सकते लेकिन मैं इस क्योंकि आइए से हम टर्ण करके देखते हैं कि दूसरे साइट क्या हाल है तो देखिए दूसरे साइट कितना बढ़तरी तरीके से हमारा यह कुख हो चुका है आप चाहे तो थोड़ा सा और भी डार्ट कर सकते हैं अब इसे हम इस तरह से छन्ने में निकालेंगे ताकि जो हम आपस चला जाए यह देखिए बहुत ही मज़े की कुरकुरे क्रिस्पी बनते हैं और इसका डिजाइन है वह बहुत ही प्यारा आता है अभी हम आपको करीब से दिखाएंगे तो चलिए बाकी बना लेते फिर आप से मिलते नहीं तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा डिय कि आपको यह अमेजिंग सी रेस्पी जल्दी से कमेंट बॉक्स से बताना रेस्पी पसंदा है तो वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना अगर आप हमाई चैनल पर नए है तो हमाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना साथ ही नौट्पिकेसर बेलको आन करना ताकि जैसे वीडियो अफ्लोड करूँ आपको नौट्पिकेसर मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान रेस्पी का फाइदा उठापाए सबसे पहले तो यहां पर देखिए कितना क्रिस्पी है और अंदर से तोड़कर आपको दिखाएंगे यह देखिए कितने अच्छे से ह को जरी चटनी के साथ खा सकते और चाइए के साथ दिखा सकते तो इससे मैंने बहुत जबाल में लाउल किया आप छाहें थोड़ा सा ओल लाल कर सकते मैंने इसे लाइट रखा है जो लोग बहुत जरू दिना अगर पसंदा आए तो ऐसे करना मिलते हैं बहुत ही ज़ल्दी नई डैस्वी के साथ अत्ते के से बनाईए खाईए टेक केर लब यू आल